ये है new hyundai verna 2023 का SXO model जो आता है 1.5 लीटर टर्बो इंजन के साथ। इंजन स्पेसिफिक सेम ही एक्सपेक्टेड है, बस इसका रूप को कंपनी ने और निखार दिया है। So first time in sedan आपको देखने को मिलेगा डे टाइम रनिंग एलईडीज़, जो कि connecting day time running LEDs है फ्रंट में। अभी तक किसी भी सेडान कार में ये कहीं कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। तो कंपनी ने इसके अंदर अब हेलोजन हेडलैम्प्स को या प्रोजेक्टर हेडलैम्प को हटा के डायरेक्ट एलईडी हेडलैम्प्स को इसमें इंटीग्रेट किया है और आपको बेस मॉडल में हेलोजन हेडलैम्प मिलेंगे। कंपनी ने इसके अंदर फॉग लैम्प का भी वर्जन हटा दिया है। एक बड़ी सी रेडिएटर ग्रिल आगे लगाई है जो बहुत शानदार दिखती है। अलॉय आपको दो तरीके के इसमें देखने को मिलेंगे, एक ब्लैक और एक क्रोम के साथ फिनिश में मिलेगा। तो कुछ ऐसी आपकी रात में कार दिखने वाली है with day time running LEDs के साथ, जो बहुत ही शानदार दिखेगी। यह है कंप्लीट फ्रंट लुक जो आपको बताता है कि गाड़ी कैसी दिखने वाली है सामने से। Side profile full of cutting, full of edges, जो आपको इस गाड़ी को बहुत ही एरोडायनामिक बनाते हैं। इसके अंदर आएंगे आपके 16 इंचेस के अलॉय जो बहुत ही देखने में प्रीमियम दिख रहे हैं। अब हम बात, बात करते हैं बैक प्रोफाइल की। बैक प्रोफाइल में भी कंपनी ने first time in sedan integrate किया है डे टाइम रनिंग एलईडीज़, जो कि कनेक्टिंग टेल लैंप है। वेन्यू के बाद इसी सेकंड कार है hyundai की जिसमें आपको कनेक्टिंग टेल लैंप्स देखने को मिलेंगे। उसके ऊपर प्रॉपर तरीके की करी हुई बैजिंग है वरना की। पहले से अगर मैं बात करूँ तो बूट पहले से वरना का ज़्यादा बड़ा दिख रहा है, देखने में गाड़ी बड़ी लंबी लग रही है। एक्सपेक्टेड होगा कि गाड़ी में पहले से ज़्यादा लेग रूम आपको अब मिलेगा देखने को, बूट स्पेस में भी आपको ज़्यादा दिखेगा। ये 1.5 टर्बो इंजन हमारे सामने खड़ा है। इसके अंदर आपको मिलेगी कीलेस एंट्री जो कि आपको ड्राइवर साइड के हैंडल पे मिल जाएगा। इंडिकेटर और रिवर्स लाइट बहुत ही प्यारे तरीके से गाड़ी में इंटीग्रेट करी गई है। ये जो आप दो बॉक्सेस तीन लाइनिंग देख रहे हैं, ये तीनों लाइनिंग आपको इंडिकेटर और बैक लाइट की हैं। तो रात में कैसी आपको गाड़ी दिखने वाली है, रात को आपको गाड़ी ऐसी दिखने वाली है बैक साइड से, जो कि बहुत ही प्रीमियम और बहुत ही शानदार आपको दिखेगी ऑन रोड। तो प्रेजेंस के मामले में बॉस अगेन वरना जीत जाएगी, because वरना पहले भी एक स्टाइलिश कार थी, अब भी एक स्टाइलिश कार है। तो वरना इस मॉडल से भी वो टैग अपनी लेगेसी अपनी कंटिन्यू करेगा। तो अभी भी बॉस आपकी चांदी होने वाली है। तो ये इंटीरियर है। इंटीरियर में स्पीडोमीटर का लुक पुराना आई ट्वेंटी जैसा ही दिख रहा है। इसके अंदर आपको बॉस का पूरा साउंड दिखेगा। स्पीड और एंटायर अगर मैं आपको इंटीरियर की बात करूँ तो दो कलर्स में आपको इंटीरियर दिखने वाला है, एक कंप्लीट ब्लैक और एक ब्लैक और बेज में। तो ब्लैक जो इंटीरियर दिखेगा जिसके अंदर रेड लाइन होगी, इसका मतलब वो टर्बो इंजन के साथ आपको देखने को मिलेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम का लेआउट पूरा वही मिलने वाला है जो कि ऑलरेडी आता है hyundai में। बस अब देखने वाली बात होगी कि इसमें एप्पल आर एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड कारप्ले आपको वायरलेस मिलेगा या वायर के साथ मिलेगा। तो वही एक चीज़ है जो इसमें भी देखने को, because venue में हमें वायरलेस ही मिलता है। ये इसमें डोर ट्रिम आपको डिज़ाइन मिलेगा। इसके अंदर, इस गाड़ी के अंदर अब आपको पूरा एम्बिएंट लाइटिंग भी मिलेगी। तो ये एक रेड लाइन है जो आपको दर्शाएगी कि ये गाड़ी टर्बो है। ये आपका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल।
यूएसबी सॉकेट इसमें कंपनी ने दिया है with type C charger point भी आपको मिलेगा, वायरलेस चार्जिंग पॉइंट मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक हैंड ब्रेक आपको मिलेगा। स्टीयरिंग पूरा नया फ्रेश डिज़ाइन है कंपनी ने जो क्रिएट किया है वरना के लिए। इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल के साइंस और वॉल्यूम सारी चीज़ें आप स्टीयरिंग से ही कंट्रोल कर पाएंगे। तो बहुत ही अच्छा इसमें प्रीमियम लुक कंपनी ने दिया है। सो साइड ट्रिम्स में भी विंडो अप्स एंड डाउन्स के सारे सेम ही हैं। ये आपका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है जिसमें आप नीचे देख पा रहे होंगे वेंटिलेटेड सीट्स के भी ऑप्शन कंपनी ने इसके अंदर दे दिए हैं। इसके अंदर पहले की तरह एयर प्यूरीफायर भी इंटीग्रेटेड मिलेगा। ये एक डोर ट्रिम पूरा डिज़ाइन मैं आपको दिखाऊं, इसके अंदर दो बॉटल्स आराम से आप रख सकते हैं। ये जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी पहले जो इंटीरियर हमने देखा वो कंप्लीट ब्लैक था। नाउ ये जो इंटीरियर है ये कंप्लीट ब्लैक नहीं है, ये ब्लैक और बेज कलर का है, बट इंटीरियर देखने में बहुत ही शानदार और बहुत ही प्यारा दिख रहा है। तो ये आपका कुछ है जो आपका एम्बिएंट लाइट देख ऑन करने के बाद मिलेगा। डोर ट्रिम पे आप देख रहे होंगे तीन, तीन से चार स्पाइक्स जो आपको बड़ी ही शानदार और बहुत ही प्यारी देखने में लग रही हैं। तो ये कंप्लीट इंटीरियर लुक है जो आपको दिखेगा। मैंने जैसे आपको बताया एक गाड़ी पहले से ज़्यादा लंबी दिख रही है। इसके अंदर आपको बूट स्पेस भी मेरे ख्याल से ज़्यादा ही मिलेगा, because boot पहले से ज़्यादा वरना का इसके अंदर अभी क्रिएट किया हुआ है। वरना का पहले बूट बहुत कम था, अब बूट वो इंक्रीज़ हुआ है। तो अब इसका कंप्लीट रिव्यू जो आएगा वो कंप्लीट रिव्यू हमारे चैनल पे 22 या 23 तारीख को अपलोड।